नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है आप ही की channel add value to lives में। अभी मैं आपसे एक सवाल पूछूँगा कि पैसों के मामले में आपकी सतर्कता, आपकी तैयारी, नॉलेज बेस्ड तैयारी या अपडेटेड तैयारी, ये कितनी है? आप कहोगे है, पूरी तरीके से है, पॉसिबल आप हंड्रेड परसेंट हो या नहीं हो, तो आप शायद आर्ग्यू करो मेरे साथ, इट्स फाइन, बट मुझे ये लगता है कि एक बार अपने भीतर चेक कर लेना ज़रूरी है कि जो सोच है, जो समझ है, वो अपनी जगह पे है ठीक या नहीं है, क्या फ़र्क है, क्यों है। इन सवालों के जवाब ढूंढना ज़रूरी है। ठीक है, हो सकता है आप अच्छी जॉब कर रहे हो, हो सकता है आपके पास कहीं थोड़ी बहुत सेविंग्स हो, हो सकता है कहाँ पे थोड़ा सा कहीं आपने इन्वेस्टमेंट किया हो, वो अच्छा सा आपको रिटर्न दे रहा हो, बट कहीं ना कहीं रेगुलरली इन सब चीज़ों को देखना ज़रूरी है। तो आज मैं अभी बात करूंगा पांच ऐसे तरीके जो आपके पैसों को आपके लिए, आपके पैसों को आपके लिए काम करने पे पुश करेंगे, मोटिवेट करेंगे। आपका पैसा आपके लिए काम करेगा। ठीक है, तो पहली चीज़ है कि आप क्या कहते हैं इसको, एक emergencyfund आपके पास होना ज़रूरी है। अब emergencyfund के मायने ये हैं कि आपके पास तीन से छः महीने तक खर्चों खर्चे का एक कवर होना चाहिए। आपके पास अगर कोई आ, से इलनेस होती है या बीमारी होती है और वो अगर अनप्लान्ड कोई खर्चा अगर आ गया तो you should be covered, not eating away from your regular earning, but there is something on the side which is available for you. ठीक है ना। दूसरा है आ, आपके जो क्रेडिट कार्ड है, आपके जो क्रेडिट कार्ड्स हैं उनको आप प्रॉपरली मैनेज करें। मैनेज इस तरीके से करें कि जितना हो सके आउटस्टैंडिंग ना रखें, जिसके ऊपर आप सिर्फ और सिर्फ पेनल्टी और इंटरेस्ट और लेट फी ये पे कर रहे हो और आपकी प्रिंसिपल जो है एज is रह रही है। It's it's not good to pay two and three and four percent monthly interest on your outstanding which is more towards the expenses. It's a wrong principle. आप एक्सपेंस करें, क्रेडिट कार्ड को यूज़ करें, but at the same time जो 50 डेज 51 डेज की जो विंडो अवेलेबल होती है उसको यूज़ करें, पे ऑफ कर दें। So you save on those 2 and 3 4% interest. So use that cycle, 50 day cycle. तीन सौ पैंसठ दिन में आप 7 बार साइकिल यूज कर सकते हो, घुमा सकते हो पैसे, which is freely available to you. तो प्लान ऑन that thing, ठीक है। दूसरा, आपके पास सेविंग्स की एक, आ, बहुत ज़्यादा नहीं कहूँगा बट थोड़ी सी सेविंग्स की एक आदत होनी चाहिए, थोड़े से पैसे बचाने की एक आदत होनी चाहिए, थोड़े से। तो एक क्या होता है कि एक तो वो आदत जो है वो स्ट्रांग मेंटल आपको एक सिग्नल्स देती है कि साइड में कुछ तो बच रहा है, और फिर धीरे धीरे वो छोटी सी छोटी छोटी बूंद बाय बूंद जो बचत होती है वो ओवर अ पीरियड थोड़ा सा एक फंड हो गई, एक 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 अमाउंट हो गई। तो उसको आप या तो फिर बड़े से अच्छे से री इन्वेस्ट कर सकते हो, या तो कहीं पे प्रॉपर इन्वेस्ट कर सकते हो, कोई बड़ी चीज़ लेने के आपके वो हेल्प कर सकती है, ठीक है ना। चौथा जो है वो है tax प्लानिंग, कि आप, आप जो मेहनत करते हो, जो इनकम जनरेट करते हो, एक इनकम होगी, साथ में दूसरी होगी, शायद तीसरी होगी, वो सारा you have to plan properly, ठीक है ना। अब आप प्लान नहीं करोगे and you are just paying taxes, doesn't make sense, doesn't make sense. So get in touch with some good tax accountant, chartered accountant, tax practitioner, and take their advice. ये मेरी इनकम है, पैसे बचाना चाह रहा हूँ, tax बचाना चाह रहा हूँ। जो tax का, tax के लिए जो बचत करनी पड़ेगी, that will go again into an investment channel which will bring in more interest return, some sort of return. So your money is growing. Tax आपने पे कर दिया, पे कर दिया, चला गया, then what, gone. ये नहीं है कि tax नहीं पे करो, no, saying get the planning in place. तो होगा क्या, वो प्लानिंग जब इन प्लेस होगी ना, तो आपको और अंदर से इच्छा होगी कि मैं और एफर्ट डालूं और ग्रो करूं।
तो आप ही का फ़ायदा है। उसके बाद हम आते हैं इंश्योरेंस। आपने इंश्योरेंस लेना चाहिए। इंश्योरेंस के बहुत से अलग अलग टाइप्स हैं। टर्म इंश्योरेंस होता है, money बैक इंश्योरेंस होता है, एंडोमेंट इंश्योरेंस, अलग अलग टाइप के इंश्योरेंसेस होते हैं। तो every now and then regularly buy some insurance for yourself, for your family. अब फैमिली में सीन ऐसा है कि इंश्योरेंस जो है it is treated as your clone, trying to be your clone in terms of earning of income. आप और मैं मेहनत कर रहे हैं, ऊपर वाला ना करे कुछ ऊंच नीच हो गई, तो then there has to be a substitute for you and me which can keep generating income for the family. तो फैमिली के लिए एक सपोर्ट सिस्टम पैरेलल चाहिए। तो आज तो सीन ऐसा हो गया है कि भाई husband and wife both more और less have to work, then वो फैमिली सेविंग्स इन्वेस्टमेंट ये वो सब जुगाड़ चलता है। So equally in all this between insurance is a must. So don't, don't ever, um, I would say ignore और don't give insurance last priority. So think, think on all these small, small things, plan it accordingly. और हमको अपने बड़ों ने कुछ सिखाया था, वो भी मैं अभी आपको बता रहा हूँ कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट्स होती हैं वो आ, चार या पांच पार्ट में डिवाइड होनी चाहिए। एक प्रॉपर्टीज, दूसरी इंश्योरेंस, तीसरी गोल्ड थोड़ा सा, चौथा इसी तरीके के शॉर्ट टू मीडियम टर्म के इन्वेस्टमेंट प्लान, जैसे फिक्स डिपॉजिट हो गया या छोटा सा म्यूचुअल फंड हो गया या डिबेंचर्स हो गए। तो होता क्या है कि your investments are spreaded in different avenues. Don't put your all the eggs in one basket, ये कहावत है इंग्लिश में। तो सेम यही है कि आपका सारा ही पैसा एक जगह पे ना डालें, स्प्रेड आउट करें। कोई एक चीज़ ऊंच नीच हो गई तो बाकी की तीन है, दो हो गई तो फिर भी बाकी की दो है। और ये नहीं हो सकता कि तीन या चार सारी की सारी कुछ खराब हो जाए, नहीं, ऐसा नहीं होता, unless until the country, the region has gone into doldrums, ऐसा। बट नहीं होता ऐसा, ठीक है। तो ये छोटे से पाँच एंगल हैं, पॉइंट्स हैं जो आपके थोड़ा सा money मैनेजमेंट करना ज़रूरी है। तो ये पाँच तरीके जो हैं, ये आपका पैसा इसमें जाएगा तो ये पैसा फिर आपके लिए ही काम करेगा। जो मेन मैसेज है, जो टाइटल इस वीडियो का, five ways to make your own money work for you, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये छोटे से पाँच एलिमेंट हैं जो आप कर सकते हो। आप किसी स्टार्टिंग लेवल पे हो लाइफ के, इनकम थोड़ी सी कम है, खर्चे जैसे, तब भी आप थोड़ा थोड़ा एलिमेंट करके कर सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो यहाँ पे समाप्त करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक सुनने के लिए। वीडियो को लाइक करें, आपके पास यदि और कोई टिप है तो वो शेयर करें, इस कमेंट में लिखें, प्रश्न पूछें और सजेशंस दें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें चैनल को, और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thank you very much.